पिछले साल की तरह इस साल भी सूपर बाइक से लेकर क्लासिक मौडन बाइक्स लॉंच होने वाली है। रॉयल एंफिल्ड साल की शुरुआ दमदार रॉयल एंफिल्ड स्केम 411 की लॉंचिंग के साथ करने जारी है। हाली में इसके प्रोटोटाइप को टेस्टिंग के दुरान स्पॉट किया गया था। इस केम 411 हिमालेयल एडीवी का रोड बायल्ड वर्जन होगा। इस बायक किफायती के साथ साथ दमदार परफॉर्मेंस फाली होगी। इस मोटरसाइकल को हाली के दिनों में कई बार टेस्टिंग के दुरान देखा गया है। इस केम 411 मोटरसाइकल के लॉंचिंग के इसके बाद बिकर शुरू हो सकती है। हंटर 350 बाइक मैटे और 350 मोटरसाइकल पर बेस्ट होगी। इसे जून 2022 तक भारत में लॉंच किया जा सकता है। रॉयल एंफिल्ड ने हाली में EICMA मीट SG 650 कॉंसेप्ट को पेश किया था। बताया जो रहे कि प्रोडक्शन स्पेक वर्जन साल 2022 के आखरे तक भारत में लॉंच किया जा सकता है। मोटरसाइकल पहले से ही डैवलप हो रही है और इस भारत में कई बार टेस्टिंग के दुरान दिखा गया है। यह रॉयल एंफिल्ड के मौज़ूदा 350 CC मौडल की तरह हिंजन और प्लैटफॉर्म पर बैस्ट होगी। लॉंच होने पर इसकी एकस शोरूम की मत 3 लाग रुपे सी 4 लाग रुपे की बीच होगी। रॉयल एंफिल्ड इंटरसप्टर 650 की एक ओफ्टर मार्केट LED हैटलाइट के साथ साथ ओफ्टर मार्केट टर्न इंडिकेटर्स मिलते हैं। फ्यूल टेक्ट रिस्पॉर्ट ग्रेपेंट ब्लैक स्ट्रिप्स के साथ रॉयल एंफिल्ड ब्रॉंटिंग और ब्लैक आउट नी रिसेशेस के साथ आती है। यह 648 CC पैरलल ट्वीन मोटर पर बैस्ट होता है। इसमें 47.65 PS की पिक पावर आफ अधिक्तम टॉर्क मिलता है। इसमें स्वीपर क्लच के साथ 6-speed gearbox मिलता है। यह जुडी रोट किंग इस साल रोट किंग स्क्रेबरल और इसमें ADV सिबलिंग के तहट दो मोटर साइकिल लाँच करने का प्लान बना रही है। यह जुडी रोट किंग स्क्रेबलर का बाजार में आगामी रोयल एंफिल्ड हंटर से मुकाबला होगा। दुन बाइक्स में नियो रेट्रो स्टाइलिंग है और जिसमें राउंड हैंड लैंप और फोर्क गैटर जैसे फीचर्स हैं। नियुजेन KTM RC 390 KTM ने अपडेटिड 2022 KTM 390 Adventure का खुला सक्या है। मैड इन इंडिया 390 Adventure के लिटेस्ट वेरियंट में इलेक्ट्रोनिक्स अपडेट की साथ साथ कॉस्मेटिक बतलाओ की शामिल है। नियुजेन Adventure टूरर को मशिनरी डूप से पहले जैसे ही रहते हुए जरूरी फीचर्स अपग्रेट मिले हैं। विज्वली 2022 KTM 390 Adventure में बाइक को नई लुक देने के लिए नए ग्राफिक्स के साथ दो नए कलर आपशन मिलता है। लेकिन इससे भी खास बात या है कि KTM 390 Adventure की 2022 मॉडल की इलेक्ट्रोनिक को दो अलग-अलग लेवल्स की ट्रेक्शन कंट्रोल लेकर अपडेट किया है। कंपनी ने अभी ज्यादा फीचर्स का खुलास नहीं किया है। अनुमार है कि इसमें BS4 CB302R के समान ही फीचर्स होंगे। इसमें 6-speed gearbox और assist और sleeper clutch की साथ मिलेगा।